अस्ताम लेकुम कैसे हैं आप सब आज हमारी इस चप्टर की लांस्ट एक्सरसाइज है एक्सरसाइज नंबर 7.7 यह हमारा है यूनिट नंबर 5 का चप्टर नंबर 7 और एक्सरसाइज हमारी है 7.7 और पेज नंबर है 130 अच्छे अब इसमें हमने क्या करना है के क्वेस्ट नंबर 1 में यह हमने टाइम पिरिएट फाइंड करना है तो यह ज़ाधा तब हम इसको अच्छी तरह से समझ सकते हैं जब हम एक अपना यहां पर क्लॉक बना दिया करें जैसे और फिर वहां से हम इजीली फाइंड कर सकते हैं क्वेस्ट नंबर 1 में बुक में है के ट्रेन लिव सीटी ए एट सेवन थर्टी एम एंड रिच इस सीटी बी दा नेक्स टे एट एट थर्टी पीम ठीक है फाइंड दे टाइंड टेकन पाइदा ट्रेन टू रिच इट इट बी अब नेक्स टे का फाइंड करने हैं अब जैसे वन आर डे में कितने आर्ज होते हैं 24 आर्ज होते हैं तो सेवन थर्टी एम से सेवन थर्टी पीम तक 12 फिर सेवन थर्टी पीम से सेवन थर्टी एम तक 12 आर्ज ये तो हो गए 24 और फिर हमने पीम से लेके पीम तक देखते हैं वो एम तक हो जाएगा और देखते हैं टूटल कितने आर्ज बनेंगे start कहां से हुआ 7.30 a.m. से अगर हम count करते हैं 7.30 p.m. तक तो ये total कितने hours बने हमारे पास 12 hours ठीक है लेकिन अगर हम यही 7.30 से p.m. से हम 7.30 a.m. तक जाती है दुबारा से लेकिं a.m. से शुरू है a.m. तक गए तो ये भी 12 hours अब हमने find करना है कि next day भी वो रात को जाके पहुंचती है 8.30 p.m. तो फिर हम यहां से find करेंगे 7.30 a.m. से 8.30 8.30 नहीं अभी हम 7.30 p.m. कर लेते हैं 7.30 p.m. तो 7.30 a.m. से 7.30 p.m. तक ये भी 12 hours और पिर आगे एक गहंटा और क्योंकि 8.30 तक हमने find करना है तो 7.30 p.m. से 8.30 p.m. ठीक होगे तो ये कितने यहां से बन गया 1 hour अब हम इन सब को plus करें अगर तो 2 प्लस 2 4 प्लस 2, 6 प्लस 1 7 और 1, 2, 3 hours ये हमारे बन के complete ठीक है यानि A, C, T, A से C, T, B में जाने के लिए ये next day की बात हो रही थी तो the train took time 37 hours ये लिखना है train took time 37 hours ये था हमारा question number 1 अब हम करते हैं question number 2 question number 2 में calculate the duration question number 2 में हमने क्या करना है calculate the duration of time in hours and minutes between अब हमने minutes और hours बताने है 5 o'clock से half past 8 half past 8 का मत्दब कि 8.30 तक हमने time count करना है कितना हमारा time बनता है तो हम करेंगे इस question में 5 o'clock से 8 o'clock तक देख लें कितना बनते हैं 3 hour और आगे 8.30 हमने find करना है 5 o'clock से 5 से 8 तक half past 8 8.30 तक तो ये हमारे बस कितने बन गए 3 hours तो आगे half past 8 तो ये कितने हो गए half past 8 में 30 minutes तो हमारा total duration हमने जो find कर लिया वो 3 hour 30 minutes का था 3 hour आपको समझागी किस तरह से हमने find किया के 5 से 8 तक यानि 6, 7, 8 3 hours ये कर लिया half past 8 था तो 30 minutes से तो total हमारा time duration कितना आ गया तो ये हमारा time duration आ गया 3 hours 30 minutes का इसी तरह बी पार्ट में 5.45 pm से 7.20 pm तो हम क्या करेंगे 5.45 pm से हम 6.45 pm पे चलते हैं यहां तक कितना बन गया हमारा 1 hour और अगर हम 6.45 से 6.45 तू पी-एम तू 7.15 तक क्योंकि देखें ना अगर बल्के ऐसे कर लेते हैं आप 6.45 से 7.00 pm तक यह 15 minutes और आगे है 7.00 pm टू 7.20 pm तो यहां तक कितने हो गए 20 minutes तो 20 प्लास 15 टोटल कितने हो गए 35 minutes तो इसका हमने duration find कर लिया 1 hour 35 minutes यह हम इसका duration find कर रहे हैं टोटल B part C part 4.15 am 4.15 am से am के जो होता है वो morning time और बी-एम इवनिंग कर तो अब हम find करना है हमने 7.40 am तक तो पहले हम 4.15 से 5.15 तक काउंट करेंगे यह कितना बन गया आर ऐसे 5.15 से 6.15 तक काउंट और 6.15 से 7.15 तक कितने बन गया यह भी वन आर ही बनेगा ना तो बाद में प्लस करेंगे तो तो यह भी वन आर अब 7.15 तो 40 तो अगर आपको यह नहीं समझ आता तो हम यह कुलॉक भी बना सकते हैं कुलॉक बनाएंगे ना वन तो त्री फॉ 8, 9, 10 और 11 ठीक हैं अब 7.40 हो रहे हैं तो 7 और 8 के दरम्यान में और यहां पर 7.40 यह सेकंड की सुई जो छोटी वाली होती है वो आर्स की होती है अब 15 तक तो यह हो गया ना टाइम क्यूंकि यहां से 3 से 4 तक 5 मिनिट बनते हैं तो आगर हम मिनिट्स काउंट कर लेंगे 3 आर्स तो बन गए ना 1 प्लस 1 प्लस 1 3 और इसको हम काउंट कर लेंगे 5, 10, 15, 20 और 25 तो टोटल हमने डियोरेशन फाइंड कर लिया 3 आर 25 मिनिट्स यह हमारा C पार्ट कम्प्लीट हो गया अब हम करते हैं इसका D पार्ट D पार्ट में क्या फाइंड करना है 10 एम टू टू एम तक 10 पी एम से अब 10 पी एम से इसके D पार्ट हमारा है इसमें हमने 10 पी एम टू टू एम तक ठीक है अब 10 पी एम 10 पी एम से 11 पी एम तक वन आर फिर 11 से 12 तक फिर वन आर और वो 12 के बाद फिर आगे एम स्टार्ट हो जाएगा तो वन तक फिर 12 से वन ओक लॉक तक वन आर और वन ओक लॉक से टू पिर जब सब को प्लस करेंगे तो हमने टोटल duration find कर लिया इसका 4 आर अब हम करते हैं person number 2 का e part e part क्या है यह भी time duration find करना है 8.30 to 9.40 8.30 am to 9.45 pm अब pm से pm पे जाना है तो हम क्या करेंगे 8.30 am से 9.30 pm तक यह तो हो गए 12 hours कितने हो गए 12 hours 8.30 am से 8.30 pm तक 12 hours अब 8.30 से 9.30 तक वन आर 8.32 9.30 यह वन आर और उसके बार 9.30 के बार 45 तक तक तो 15 minutes और है तो यह total duration कितना बन गया 12 plus 1 13 hours 15 minutes यह हमारा e part था यह complete हुआ अब इसका f part 6.45 am to 10.15 pm तो इसमें हम find करेंगे 6.45 am से pm तक है तो 6.45 से am से 6.45 pm तक यह total कितने हो गए 12 hours यह हमने find कर लिए 12 hours अच्छा जी उसके बाद 6.45 से 7.45 तक 1 hour 8.45 तक 1 hour 9.45 तक 1 hour 9.45 के बाद 30 minutes और बन रहे हैं कि 15 minutes इतर से और 10.50 तो अब यह हमारा duration हमने find किया 30 minutes इन सब को हम plus कर लेंगे 15 hour 15 hour और 30 minutes ठीक हो गया अब हमारा question number two complete हो गया question number three है it's usually takes 4 hours 45 minutes to travel from city A to city B if a bus takes 5 hour and 30 minutes by how many minutes is it delay कितनी देर वो डिले हूँ अगर उसका time 4 hour 45 minute का है city A से city B तक लेकिन वो 5 hour 30 minute में पहुंची तो वो उसका delay time कितनी देर का होगा जी question number three में total hour कितने 5 hour और 30 minutes थे ना में वो पहुंची और उसका duration जो था वो 4 hour 45 minute का था तो हमने यह देखना है कि कितने minute लेट हो तो हम यह 30 है 45 इसमें से तो माइनस नहीं कर सकते 1 hour जब इदर आया तो यह कितना हो गया 60 plus 30 90 अब हम इसको 30 में से नहीं करेंगे 90 में से करेंगे सब्ट्रेक 10 में से 5 गया 5 और यहां पे 8 बज गया 8 में से 4 गया 4 45 मिनट और यह 0 यह 0 है और यह 40 यह ट्रेन जो है इसमें 45 मिनट लेट 45 मिनट लेट है यह हमारा क्वेस्ट नमबर कॉंसे था क्वेस्ट नमबर 3 नौ क्वेस्ट नमबर 4 स्कूल स्टास अट 8.15 पे स्कूल स्टाट ओर है स्कूल स्टाट अट 8.15 अ.म अच एंट 2.45 प्.म calculate the duration that the school open तो अब हम 8.15 से 9.15 9.15 तो 10.15 10.15 तो 11.15 11.15 तो 12.15 और 12.15 के बाद फिर क्या होगा 1.15 और 1.15 से 2.15 तक और 2.15 से आगे 2.45 तक यहां पर बनेंगे 30 मिनट्स तो यहां पर 1.1.1.1.1.1 6 आर्स यहां पर बनेंगे हमारे 6 आर्स यह 2.15 तक है लेकिन हमारा ओफ टाम के है 2.45 का तो 30 मिनट्स हो रहे है दा स्कूल दा दियारेशन आफ स्कूल इस यह मैंने आर्स फाइंड किया हैं भी 30 मिनट्स और रहते हैं यहां पर वो हमने इसके इंक्लूड करने 6 आर्स फॉर्टी फाइव मिनट्स यह हमारा डियूरेशन था कोईसर नमबर फॉर भी हो गया हमारा आई होब कि आपको समझागी होगी यह सब को हमने आर्स को प्लस कर दिया था अब लास्ट क्वेस्टन है उसमें है कि मदीहा साइंस क्लास बिगिंज फॉर ट्वटी पे स्टार्ट हो रही है और फिनिश हो रही है साइंस क्लास हम मैथ क्लास का पहले फाइंड कर लेते हैं 645 से 815 तक तो हमने इसको क्या करना है इसको क्या करना है इसका नमबर फाइब और मैथ क्लास का ताइम फॉर ट्वटी सॉरी फॉर ट्वटी नहीं सिक्स सिक्स फॉर्टी फाइव से 745 तक और 745 से 845 तक यह तो टू आर्स बन रहे हैं ना लेकिन हमने टू आर्स के लिए नहीं फाइंड करना यह यहां पर वन आर हो गया 745 से 815 तक 745 से 15 मिनट सी है और 815 तक 15 मिनट सी है तो यह कितने बन गए 30 मिनट तो मैथ की क्लास का डियोरेशन है 1 आर 30 मिनट अगर 745 से 845 वो तब फिर 2 आर्स बन जाता लेकिन 815 तक है तो इसलिए 1 आर 30 मिनट बन गया अब हमने साइंस का क्लास का डियोरेशन फाइंड करना है कि उसकी क्लास है 4.20 से 4.20 पी-म से 6.35 पी-म तक 4.20 से 5.20 तक वन आर और 5.20 से 6.20 तक ये भी वन आर और 6.20 से 15.35 तक 20 यानि इसका मतलब है 4 पे है ओपर कितने है थर्टी-फाइव टॉन्टी और ये बनेगा हमारे पास टॉटल टान है तो आर्स 15 मिनट बनेंगे ना क्योंकि 5,10 और 7 पे यहां तक तक तो 5,10 फिफ्टीं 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 तक बनेंगे तक बनेंगे तक 1 प्लस 1 कितने होगे टू आर्स तो साइंस की क्लास 2 आर्स 15 मिनट की तो कि आपको ये एक्सरसाइज समझाई होगी इसके साथ अब हम इसके एमसी क्यूज भी कर लेते हैं कि इसके साथ हम इसके मल्टिपल चॉइस के कुष्टन है 12 मीटर 8 सेंटीमीटर इसको सेंटीमीटर में करना तो वन मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं हम इसको क्या कर देंगे कि आप इसको किसमें करेंगे 12 मीटर 8 सेंटीमीटर है तो हम इसको 128 कैसे लिखेंगे 12 मीटर है इसको हम मल्टिपलाय करेंगे वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं 100 सेंटीमीटर होते हैं तो यह कितने बन गया 12 मीटर 120 सेंटीमीटर तो 120 प्लस 8 कितना हो गया 128 यह इसकी ऑप्शन बी इसकी करेक्ट है और 23.45 किलो मीटर को मीटर में हमने कनवर्ट करना है तो हम इसको मल्टिप्लाय किससे करेंगे यहां पूबल के पेज पे सॉल्ट कर देती है इसे बुक पर मैंने सॉल्ट दिये है तो टूटी थी पॉइंट फॉर फाइब तो इसको हम कैसे सॉल्ट करेंगे यहां पे हंडर्ड और थाउजंड से मिसको मैटिप्लाइ कर देंगे टू जिरो टू जिरो से कट होगए तो यहां अंसर आ गया टू थरी फॉर फाइब जिरो और शिक्स पॉइंट सेवन फाइब मीटर को किलो मीटर में करना है तो जब मीटर से किलो मीटर में हम जाते हैं तो हम इसको डिवाइड करते हैं एक तो 6.75 है इसका पॉइंट खतम किया नीचे 100 आ गया और एक हमने 1000 से मंटिप्लाइ कर दिया अब हम 675 को 5 x 0 यानि वन लेग से डिवाइड करेंगे तो हमारी option B करेक्ट आ रही है 1 minute 20 second को second में convert करना है 1 minute में 60 seconds होते है 60 plus 20 तो ये 80 seconds आ गया this month has 30 days इन में से देख लें कि November जो है वो उसमें 30 days होते हैं अब ये assessment की हुई ये solve ये देख लें क्योंकि अपसर messages आते हैं कि assessment भी solve कर दें मैं assessment इसलिए ही solve करती क्योंकि पूरा चप्टर बच्चे कर लेते हैं तो assessment जो है वो अपने practice के लिए फूद कर रहा है okay students आप अपना ख्याल रखेगा और फ्लीज वीडियो को like और share जरूर किया करें चैनल पे अगर आप नई हैं तो चैनल को subscribe कर लें अपना ख्याल रखेगा अपना ख्याल रखेगा हो गया तो इसमें 12 मीटर को हमने मीटर को सब्सक्राइब करना ठीक तो वनदो मीटर में कितने सेंटी मीटर होते हैं 100 संपर लेंटे हमें कितने हुए 1200 सेंटिमीटर और 1200 प्लस एट तो आंसर क्या बनेगा 1208 और इसकी option एक रेक्ट है इसको सही कर ले पहले जो था ना में वह भूल के option बी कर दिये नहीं इसकी option एक रेक्ट है ठीक है ओके अपना फ्याल रखियेगा अला आफेस